जाएगा, है ना। थोड़ा सा फंदा एक जगह दो जगह कम, और या फिर आप काउंट करके बनाइए तो फंदा एक भी इधर उधर नहीं होगा। अगर वो टेन का है तो इसे भी आप टेन का ही रखिए, अगर वो ट्वेंटी का है तो इसे भी आप ट्वेंटी का रखिए, तो इजीली आप stitch friends, welcome back to my channel sona's creativity.
hello कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स आज आपके साथ शेयर करेंगे इस Thalpos का नेक्स्ट पार्ट, जिसमें कि फर्स्ट पार्ट में हमने ये फ्लावर बनाना बताया आपको, ठीक है। सेकंड पार्ट में देखिए हमने यहाँ तक ये वन टू थ्री रो तक बताया था, उसके बाद से यहाँ पे वन टू थ्री और थ्री रो हमने बाद में आपको थर्ड वाली रो में बताया था, ठीक है। फर्स्ट सेकंड थर्ड रो में हमने ये बताया आप लोग को, ये पूरा फ्लावर हमने कंप्लीट कर दिया है, ठीक है। थर्ड रो तक पूरा कंप्लीट कर लिया फाइनली हमने। अब आपको मुझे बताना है, देख सकते हैं आप लोग इसको स्टिच करने का तरीका, जिसमें कि अभी बहुत सारे फ्लावर्स बाकी है बनाना, अभी इनकम्प्लीट है, उसको बना के कंप्लीट करना है।
इस
तो भी फाइनली देखिए हम इस फ्लावर को बना रहे थे, ये बना के हमने कंप्लीट नहीं किया है, अभी इनकम्प्लीट है, और भी फ्लावर्स बनाने बाकी, क्योंकि बहुत बड़ा साइज़ का ये हम Thalpos design बनाएंगे, ठीक है। और गेट पर्दे की डिज़ाइन भी आप इसे कवर कर सकते हैं। तो फिलहाल दोनों आप लोग के साथ हम शेयर करेंगे डिज़ाइन की Thalpos में कैसे स्टिच करेंगे और गेट पर्दे के डिज़ाइन में इसको किस तरीके से स्टिच करेंगे, ठीक है। सो बने रहिए वीडियो के एंड तक, और चलिए देख लेते हैं किस तरीके से इसको हम स्टिच करेंगे। फाइनली मैंने सारा कुछ आप लोग को बता दिया है, चैनल पे वीडियोस अपलोड है, वहाँ से आप देख करके इजीली इसको बना के कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं किस तरीके से इसको हम बनाएंगे। करने के लिए देख सकते हैं आप लोग, हमने नीडल में थ्रेड डाल के रखा है, आप डबल थ्रेड का यूज़ कर सकते हैं और सिंगल का भी।
स्टिच ठीक है।
तो हम यहाँ पे सिंगल थ्रेड का यूज़ कर रहे हैं, देख सकते हैं आप लोग, हमने नॉट लगा लिया है सिंगल थ्रेड में, और ये नीडल में हमने थ्रेड को डाल के रखा हुआ, ठीक है। बीच में हम एक फ्लावर रखेंगे जिसे हमको सारी पंखुड़ियों को स्टिच करना है। तो चलिए देख लेते हैं किस तरीके से हमको स्टिच करना है, कैसे क्या करना है। तो ये हमने बीच में रखना है, एक फ्लावर, किसी एक फ्लावर को बीच में रखिए और बाकी फ्लावर्स सारे स्टिच करने हैं। तो स्टिच करने का तरीका मैं आपको बता दूं, एक पंखुड़ी बता दूंगी तो सारा आप सेम वैसे ही स्टिच कर लीजिएगा, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी आपको स्टिच करने में, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा थ्रेड्स हैं आप उसको कट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो कट कर दीजिए। आप देखिए इन पंखुड़ियों को अभी हम सबको साइड करेंगे, इन दोनों को आपस में ऐसे इस तरीके से रख के स्टिच करना है, देख सकते हो आप लोग, ठीक है। तो इसको इस तरीके से रख के स्टिच करेंगे और फिर इसको यहाँ पे इस तरीके से रख के स्टिच करेंगे।
इन पंखुड़ियों इस तरीके
तो देखिए इसको आपस में स्टिच करेंगे। तो ये बीच का रखते हैं हम, ठीक है, और ये साइड का है और ये इसको हम स्टिच करते हैं। चलिए अभी हम फ़िलहाल स्टिच कर लेते हैं और देख लेते हैं किस तरीके से हम इसको स्टिच करेंगे। तो देखिए निडल में हमने थ्रेड को डाल के रखा हुआ है, देख सकते हो आप लोग ये। और चलिए स्टिच करने का तरीका हम देख लेते हैं किस तरीके से इसको हम स्टिच करने वाले हैं। तो इसको थोड़ा सा बीच में रखते हैं और इस तरीके से हम इससे स्टिच करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बहुत ही इजी है फ्रेंड्स और बहुत ही इजी है, कम टाइम इसलिए आप इसको स्टिच भी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरीके से रखेंगे और इन दोनों को स्टिच करने के लिए देख सकते हैं आप इस साइड से थ्रेड में, ठीक है।
को डालना है हमको।
और एक एक चेन को लेकर के स्टिच करना है। देखिए इधर से एक चेन लेंगे, ठीक है, और इधर से एक चेन लेंगे और इसको हम आपस में स्टिच करेंगे। बहुत ही ईजी है इसको स्टिच करना, बहुत ही सिंपल तरीका है स्टिच करने का। मैंने पहले भी वीडियो अपलोड की है, वहाँ से भी आप देख करके स्टिच कर सकते हैं, ठीक है। नहीं समझ में आता है तो फिर से मैं ये न्यू वीडियो शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ, तो आप लोग इसे देख करके बना लीजिएगा, ठीक है। तो देख सकते हैं बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल सा है बनाने का, स्टिच करने का तरीका और बहुत ही ईजी है। कम टाइम में ईजिली आप जो थोड़ा सा कम लगे ना तो उसको इस तरीके से टाइट खींच के इसके बराबर ला करके आप इजीली स्टिच कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से रखिएगा, दोनों पंखुड़ियों को आपस में स्टिच करना है तो ये इसको थोड़ा सा फैला दीजिएगा और इन दोनों को इस तरीके से एक चेन पकड़ के इस तरीके से देखिए ये बड़ी सी पंखुड़ी तैयार हो जाती है। इस तरीके से हमको स्टिच कर लेना है, ठीक है। तो देखिए एक चेन उधर से लेना है, एक चेन इधर से लेके इस तरीके से स्टिच कर लेना है। अभी मैं आपको पास से रख के दिखा देती हूँ तो जो आप लोग को इजली जल्दी समझ में। देखिए एक चेन इधर से और एक चेन इधर से, ठीक है, ध्यान से देख लीजिए, एक चेन इधर से, एक चेन इधर से, और हल्के हाथों से स्टिच करिएगा, ज़्यादा टाइट धागे को मत खींचिएगा वरना समझ में आ जाएगा कि हाँ स्टिच किया गया है। इस तरीके से स्टिच करना है कि पता ना चलने पाए कि हमने इसको स्टिच किया है या फिर आपस में इसको बुनते गए हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इजी है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स।
इधर से पकड़िए ये देखिए।
इधर से एक चेन इधर से लीजिए और स्टिच कर लीजिए, है ना। इसी तरीके से मैं इसको बता देती हूँ, बाकी आप सेम ऐसे ही सारा स्टिच कर लीजिएगा। जहाँ नहीं समझ में आएगा आप लोग वहाँ पे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और वीडियोस फाइनली मैंने सारा अपलोड कर ही दिया है, तो आप लोग को जहाँ तक मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। और अभी देखिए पूरा फाइनली अभी फ्लावर्स भी कंप्लीट नहीं हुए क्योंकि छोटा सा Thalpos का बन रहा है डिज़ाइन। इसके बाद से जितने फ्लावर्स है सारा स्टिच करके मैं दिखाऊंगी आपको फाइनली लुक इसका, तो थोड़ा सा बड़ा बनेगा, है ना। तो इसलिए फ़िलहाल मैं इसको भी स्टिच करके दिखा देती हूँ कि हाँ स्टेप बाय स्टेप मैंने सारा बताया आपको। इसी तरीके से मैंने ना स्टे, आ, मतलब स्टेप में ही इसको आपको देखिए स्टिच करना भी बता दिया, जिससे कि वीडियो इधर से उधर ना हो। अब मैंने आपको फ्लावर बनाना बताया बैंगल्स पे, उसके बाद से इसकी थ्री रो बताई, फिर थ्री रो और बता दी, यानी कि सिक्स रो कंप्लीट किया। अब स्टिचिंग कर रहे हैं तो इसी तरीके से आप लोग वीडियोस को सर्च करके मतलब प्लेलिस्ट को चेकआउट करके देख के ढूंढ के ईजिली आप लोग बना सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ मैं शेयर करती हूँ आप लोग के साथ, ठीक है। तो पार्ट वन पार्ट टू डालना भूल जाती हूँ, मतलब भूल के जाती हूँ, स्पेस बचता नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन फिर भी अब कोशिश करूँगी मैं हर एक में part one part two part three डालूँ, जिससे कि आप लोग को ईजिली समझ में आ जाए, आप लोग को भी मतलब सर्च करने में या फिर ढूंढने में, है ना।
दिक्कत होती है कि हाँ
तो अब दिक्कत नहीं आएगी। अब मैं यही काम करूँगी कि पार्ट वन पार्ट टू नहीं पार्ट करके तो वन टू थ्री फोर करके डाल दूँगी, जिससे आप लोग को ईजिली समझ में आ जाए कि हाँ कौन सा पार्ट है और लास्ट वाला कौन सा है, फर्स्ट वाला। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए पंखुड़ी देखिए कितनी प्यारी लग रही है। देखिए पूरा फाइनली ये स्टिच हो गया है। थ्रेड को इधर से निकाल के अब यहाँ पे हम कट करेंगे, देखिए ठीक है, यहाँ पे अभी हम इसको कट कर देंगे। फिर नेक्स्ट पंखुड़ी यहाँ पे हम स्टिच करेंगे, तो चलिए उसे भी देख लेते हैं किस तरीके से। सेम यही प्रोसेस है, इसी तरीके से स्टिच करना है, थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं करना है। अब धागे को हम यहाँ पे कट करेंगे, ठीक है।
अब आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने स्टिच किया। अब नेक्स्ट वाली पंखुड़ी है तो इसे भी हम स्टिच कर लेते हैं तो ये इसमें स्टिच करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको भी स्टिच करके देख लेते हैं और जस्ट इसके बगल का स्टिच कर लेते हैं, फिर आपके साथ हम शेयर करते हैं कैसे क्या करना है। तो थोड़ा सा देख लीजिए इसका भी, जिससे आपको समझ में आ जाए। देखिए अभी थोड़ा सा आपको कम दिख रहा होगा तो इसको थोड़ा सा फैला लीजिएगा, ठीक है। ये जैसे है उसको वैसे ही रहने दीजिए ये, ठीक है। अब हम इसको ईजिली स्टिच कर लेंगे, देखिए, ठीक है।
थोड़ा सा दिमाग
थोड़ा सा माइंड लगाना है और इसको स्टिच करना है। ज़रूरी नहीं है कि मतलब नहीं स्टिच हो रहा है तो अब उसको छोड़ देंगे, क्यों नहीं स्टिच होगा भाई, ज़बरदस्ती देखिए करके उसको दिमाग लगाइए, इधर से उधर करिए, स्टिच हो जाएगा, है ना। थोड़ा सा फंदा एक जगह दो जगह कम, और या फिर आप काउंट करके बनाइए तो फंदा एक भी उधर नहीं होगा। अगर वो टेन का है तो इसे भी आप टेन का ही रखिए, अगर वो ट्वेंटी का है तो इसे भी आप ट्वेंटी का रखिए, तो ईजिली आप स्टिच कर सकते हैं। फिर कहीं गलत होना ही नहीं है इसको, है ना। अगर आप तेज़ी में हैं, जल्दी में हैं, अगर आपको जल्दी जल्दी बनाना है, कहीं एक फंदा एक्स्ट्रा हो गया, कम हो गया, आपने नहीं खोला, नहीं सही किया उसको, तो आप उसको थोड़ा सा फैला के इधर से उधर करके आप स्टिच कर सकते हो, है ना। तो देखिए इस तरीके से फाइनली मैंने सारा कंप्लीट कर लिया और देख सकते हैं आप लोग, ये हमने कंप्लीट करने के बाद देखिए सारा इसी तरीके से। अब साइड का भी आपको मैं स्टिच करना बता दूंगी। देखिए एक चेन उधर से लेना है और एक चेन इधर से लेना है और इसको स्टिच कर लेना है, ठीक है। देखिए बहुत ही ईजी है और बहुत सिंपल है इसको कंप्लीट करना, जो कि मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि इसको स्टिच करना बताइए, स्टिच देखिए ठीक है।
फ्रेंड्स इसी तरीके से कर
आज की वीडियो देख के आप लोग को पता चल जाएगा कि हाँ कैसे स्टिच करना है, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है। सारा मैं स्टेप बाय स्टेप फिर से आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे कि आप लोग को बिल्कुल भी दिक्कत ना हो, ठीक है। तो दिक्कत की दूर करना है, मतलब दिक्कत को दूर करने के लिए मैं देखिए वीडियो बना रही हूँ। अभी फ़िलहाल इसको फिर से यहाँ से निकालते हुए यहाँ से मैं स्टिच कर लूँगी, है ना। आप लोग को ईजिली समझ में आ जाएगा जहाँ तक कि मुझे लग रहा है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ये हल्का हो गया तो इसको टाइट कर लेंगे। सारे थ्रेड्स को टाइट कर लीजिएगा तब आप इसको स्टिच करिएगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ से टाइट कर लिया हमने, अभी फ़िलहाल फिर से टाइट कर लेना है, ठीक है ना।
करके यहाँ से इस वाले थ्रेड
और इस वाले थ्रेड को पकड़ के इससे यहाँ से हमें टाइट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल है इसको बना के कंप्लीट करना और कम टाइम में ईजिली आप इसको बना के कंप्लीट भी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम फिर से थ्रेड को पीछे साइड में करके बैक साइड में, और यहाँ से हम नॉट लगा लेंगे और धागे को कट कर देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स देख सकते हो आप लोग, ये हमने यहाँ पे थ्रेड को कट कर देना है। और फ्रेंड्स मैं बताऊँ आप लोग को वीडियो अपलोड करने में काफ़ी दिक्कत हो रही, नेटवर्क प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, जिससे कि काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं, ठीक है। तो बहुत लेट लेट से वीडियो अपलोड होती है। अभी शॉर्ट वीडियो मतलब जो टेन मिनट से नीचे की वीडियोज़ हैं, एट मिनट नाइन मिनट की, ये अपलोड होने में काफ़ी दिक्कतें लगा रही हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये है पंखुड़ी बन के तैयार हो गई हैं दोनों पंखुड़ियाँ। ये देख सकते हैं आप लोग कितनी खूबसूरत लग रही है, ठीक है। अभी साइड वाला मैं आपको स्टिच करके दिखा देती हूँ और बाकी सारे फ्लावर्स ऐसे ही अभी इसको यहाँ पे रख के स्टिच करेंगे, इसको यहाँ पे रख के स्टिच करेंगे, सारा ऐसे स्टिच करिए, बाकी फिर साइड साइड के स्टिच कर लीजिएगा।
देख सकते हैं ठीक है।
जस्ट आप इसके जस्ट ये बगल वाला आपको फ्लावर हम स्टिच करके दिखा देते हैं, ठीक है। तो ये पंखुड़ियों की एक साइड इस तरीके से फिर से रखना है और ये देखिए इधर से नीचे साइड से नीडल को लेके आना है इस जस्ट बैक से, और यहाँ से नॉट उधर चली जाएगी नीचे, और यहाँ से फिर हमको स्टिच करने में ईजिली हो जाएगा, मतलब आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से फिर से हमको लेके यहाँ से निकाल लेना है, ठीक है। इसी तरीके से बनाते जाइएगा और सारा कुछ बहुत ही ईजी सा है पैटर्न, बहुत ईजी है, बहुत जल्दी आप लोग बना के इसको कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। और पंखुड़ियों को आप और बड़ा चाहते हैं तो और बड़ा बना सकते हैं, छोटा चाहते हैं तो छोटा बना सकते हैं। मैंने छोटा भी चैनल पे वीडियो अपलोड कर दिया है और ये देखिए बड़ी पंखुड़ियों वाला भी मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिया है। एक और मैंने न्यू एकदम यूनिक डिज़ाइन आप लोग के साथ शेयर की है, वो भी मैंने अपलोड किया है।
कुछ आप लोग तो
चैनल पे वीडियोस अपलोड है, वहाँ से देख करके बना सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। जहाँ समझ में नहीं आता है कमेंट्स करिए, मैं हूँ आप लोग की हेल्प करने के लिए, तो आपके हर एक कमेंट्स का रिप्लाई करूँगी। जहाँ आपको समझ में नहीं आएगा फिर से मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी पूरी, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही शेयर करना था, कैसे स्टिच करना है, कैसे क्या करना है, सारा कुछ मैंने आप लोग को बता दिया स्टेप बाय स्टेप। अब मैं इस धागे को कट कर लेती हूँ, फिर देखते हैं कि इसका लुक कैसा लगता है, ठीक है। तो अभी तो टू मैंने थ्री स्टिच किए ना आपस में, इसी तरीके से सारे आप लोग को स्टिच कर लेने हैं, बिल्कुल भी मतलब अलग सा नहीं, सेम ऐसे ही स्टिच करिएगा तो बहुत ही प्यारा ये नहीं करिएगा, बिल्कुल भी मत करिएगा।
मैं कहूँगी डबल थ्रेड का तो
डबल थ्रेड लगाइएगा उभर के आएगा, वो क्लीन नहीं आएगा, ठीक है, उतना अच्छा दिखेगा भी नहीं, पता चलेगा कि हाँ ज्वाइंट किया गया है। सिंपल आप इस तरीके से यूज़ करिएगा तो नहीं पता चलेगा, ठीक है। देखिए इस तरीके से स्टिच कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अभी हम कंप्लीट कर ही चुके हैं, थोड़ा सा और बाकी है, फिर देख लेते हैं कैसे क्या करना है। ये देखिए यहाँ से फिर से स्टिच कर लेते हैं और ये फाइनली देखिए आप यहाँ पे हमने इसको बना के कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। ये देख सकते हो आप लोग यहाँ पे, फिर यहाँ से नॉट लगा देना है हमें, ठीक है। और फिर यहाँ से फिर नॉट लगाना है, धागे को बैक साइड में लेके जाना है फ्रेंड्स, और यहाँ पे धागे को कट कर देना है, ठीक है। तो देखिए ये भी फाइनली कंप्लीट हो चुका, ठीक है। मैंने इसको स्टिच कर लिया, पूरा फुल कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से मैं सारा कंप्लीट करके आपके साथ इसकी फुल वीडियो शेयर करूंगी।
साथ इतना ही नहीं तो वीडियो।
काफ़ी लंबी हो जाएगी फ्रेंड्स, और अपलोड करने में मुझे काफ़ी दिक्कतें आएंगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप लोग इसको स्टिच करने से पत्तियां किस टाइप में ये उभर के आई हैं, कितनी खूबसूरत लग रही हैं। देखिए ये देखिए ये वाली पत्ती, ये वाली देखिए हाफ हाफ पत्तियाँ थी और ये स्टिच होके कितनी लंबी लंबी कितनी खूबसूरत दिख रही हैं ना। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही शेयर करना था। वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पे नहीं होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। सो फ्रेंड्स मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching, bye.